Hello everyone, hope you all are doing great. So our today's topic is going to be on first Khelo India Para Games 2023. तो ये रिसेंटली हमारे इंडिया में ऑर्गेनाइज कराया गया था। ये जो Khelo India Para Games हैं ये फर्स्ट एडिशन है, आप याद रखिएगा। ओके, एंड ये अभी 10 टू 17 दिसंबर के मिड में ये कंप्लीट कराया गया है। ओके, एंड जिसमें कि Haryana ने टॉप किया है विद 105 medals के साथ। ओके, तो इसी के बारे में आज हम जानेंगे एंड ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हो जाता है हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से, क्योंकि ये फर्स्ट एडिशन है of Khelo India Para Games का, तो ये फर्स्ट टाइम ऑर्गेनाइज कराया गया है एंड वो भी हमारे इंडिया में, तो इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Okay, so without any further ado let's start with the topic which is first Khelo India Para Games 2023। तो ये रिसेंटली अभी न्यूज़ में क्यों है, हमारे जो यूनियन स्पोर्ट मिनिस्टर हैं जिनका नेम है श्री अनुराग सिंह ठाकुर, उन्होंने डिक्लेयर किया था इस गेम को पैरा Khelo India games, जो कि अभी रिसेंटली ही क्लोज्ड हुए हैं, मतलब ये फाइनली कंक्लूड हो चुके हैं on seventeen of December in New Delhi में, जिसमें कि Haryana ने टॉप किया है under the KIPG which stands for Khelo India Para Games with the total of 105 medals, जिसमें से हैं 40 golds, 39 silver and 26 bronze medal. Okay, तो ये फर्स्ट पोजीशन पे जो आया है वो है Haryana. ओके, एंड ये जो Khelo India Para Games हैं ये ऑर्गेनाइज कराए गए थे from tenth to seventeen of December in New Delhi में। ओके, इसकी हम एग्जैक्ट लोकेशन के भी बारे में बात करेंगे ओके आगे वीडियो में। तो ये जो KIPG है इसमें अराउंड 1450 para athletes ने इसमें पार्टिसिपेट किया है all over across the country से। ओके, तो आप ये याद रखिएगा KIPG के बारे में, which stands for Khelo India Para Games के बारे में। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे what are Khelo India Para Games. तो ये जो है ये किस बारे में है Khelo India Para Games, तो इसमें क्या होगा, इसमें जो मोटो है मेनली इसका है मेन एम, जो आपको पता है हमारे देश में जो दिव्यांग नागरिक हैं तो उनके लिए, उनको प्रोत्साहन करने के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए, तो ये उनके लिए ये Khelo India Para Games organise कराया गया है। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, आपको पता ही होगा अभी तक हमारे इंडिया में टोटल 3 एडिशंस थे Khelo India के। ओके, जैसे कि फर्स्ट है Khelo India youth games, Khelo India university games and the third one is जो थर्ड एडिशन है Khelo India winter games, and जो फोर्थ एडिशन अभी रिसेंटली जो ऑर्गेनाइज कराया गया है हमारे दिल्ली में, तो ये फर्स्ट एडिशन है of Khelo India Para Games का। ओके, तो आप ये याद रखिएगा टोटल हमारे इंडिया में 4 एडिशन हो चुके हैं Khelo India के, जिसमें से कि अभी जो लास्ट वन है Khelo India Para Games वो रिसेंटली अभी ऑर्गेनाइज कराया गया था हमारे New Delhi में, which is the first edition of Khelo India Para Games. Okay, and it is a part of Khelo India initiative, जैसे कि मैंने आपको बताया है।
इसमें पूरे टोटल 4 एडिशंस हो चुके हैं, जिसका ये पार्ट है फोर्थ वन khelo india का, which also includes Khelo India Youth Games, Khelo India University Games and the Khelo India Winter Game. Okay, तो ये आपको याद रखना होगा। And the fourth one is जो फोर्थ एडिशन रिसेंटली कंडक्ट कराया गया है New Delhi में, which is the Khelo India Para Games, and जिसमें टॉप किया है Haryana ने with how many medals, with 105 medals के साथ Haryana ने टॉप किया है Khelo India Para Games में। Okay, so just remember all these points. Now next हम बात करेंगे ये जो Khelo India Para Games है ये किसके थ्रू ऑर्गेनाइज कराया गया है। तो ये ऑर्गेनाइज कराया गया है by the Ministry of Youth Affairs and Sports and Sports Authority of India, National Sport Federation, Para Olympic Committee of India, Cerebral Palsy Sports Federation of India and organising committees के द्वारा। तो ये जो है ये first Khelo India Para Games हैं, ये 2023 में फर्स्ट टाइम ऑर्गेनाइज कराए गए हैं इसी इन्हीं के through. Okay, so just remember this point as well. Next हम बात करेंगे इससे वेन्यू से रिलेटेड एंड इसके जो mascot हैं उसके बारे में हम देखेंगे। तो ये जो है ये जो गेम है ऑलरेडी ऑर्गेनाइज कराया जा चुका है एट 3 वेन्यूज पर, which were Indira Gandhi Stadium, Jawaharlal Nehru Stadium and Karni Singh Shooting Range, and ये तीनों ही New Delhi में है। तो ये जो है first Khelo India Para Games जो हैं ये हमारे New Delhi में ऑर्गेनाइज किया गया है। इसका जो फर्स्ट एडिशन है एंड इसका जो mascot है उसका नेम है Ujjwala, which is a sparrow. यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपसे किसी भी एग्जाम्स में, अपकमिंग एग्जाम्स में पूछ लिया जा सकता है what is the mascot of first Khelo India Para Games 2023 which was recently held in 2023। तो उसका जो होगा वो होगा Ujjwala. एंड यहाँ पे आपसे पूछ भी सकते हैं what is the meaning of Ujjwala, तो Ujjwala resembles a sparrow. Okay, just remember these points. Okay, now next हम बात करेंगे important facts about the first Khelo India Para Games which is abbreviated as KIPG, जो रिसेंटली हुए हैं New Delhi 2023 में। तो ये जो है KIPG का जो mascot है हमने ये देखा ही है Ujjwala which is a little sparrow, and इसमें टोटल 7 sports कंपटीशन हुए हैं, ऑर्गेनाइज कराए गए हैं first Khelo India Para Games में। तो आपसे पूछ लिया जा सकता है इसमें टोटल कितने sports इंक्लूड किए गए हैं, तो टोटल 7 sports कॉम्पिटिशन्स इसमें, अ, ऑर्गेनाइज कराए गए थे। तो ये जो है इनका नेम यहाँ पे आप देख लीजिए, ये भी आपसे पूछ लिए जा सकते हैं। तो इसमें इंक्लूडेड है total 7 sports competition which are Para Athletics, Para Shooting, Para Archery, Para Football. यहाँ पे फुटबॉल भी है, यहाँ पे आप देख लीजिएगा। ओके, ये आप भूलिएगा नहीं, कई लोग ऐसा समझ के मार देते हैं कि फुटबॉल तो हो ही नहीं सकता है, तो फुटबॉल इसमें है included, Para Football, Para Badminton, Para Table Tennis and Para Weightlifting. तो ये टोटल 7 sports कंपटीशन इंक्लूड किए गए हैं first Khelo India Para Games में। Okay, these 7 games were organised in 3 stadium of Sports Authority of India.
Okay, and the top 5 states in the KIPG medal tally are Haryana first पे आया है, आपको पता ही है, विद द 105 medals के साथ इसने टॉप किया है Haryana स्टेट ने। सेकेंड प्लेस पे आया है Uttar Pradesh and the third one is Tamil Nadu, fourth place पे है Gujarat and the fifth one is Maharashtra. तो ये पांचों ही स्टेट ने टॉप किया है, Haryana, यूपी, Tamil Nadu, गुजरात एंड महाराष्ट्र। तो just remember all these points. तो यहाँ पे एक और पॉइंट है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इन गेमों में सबसे ज़्यादा बेस्ट परफॉर्मेंस किसने दी है, तो इनका नेम है Pranav Surma, who belongs to Haryana. Okay, and इन्होंने परफॉर्म किया है better than his Asian record, जो, जो इन्होंने एशियन गेम्स में अपना रिकॉर्ड बनाया था उससे भी ज़्यादा बेटर इन्होंने परफॉर्म किया है, अ, Khelo India Para Games में प्रणव सुरमा ने। ओके, तो ये जो प्रणव सुरमा जो बिलोंग करते हैं Haryana से, इन्होंने, अ, टॉप किया है क्लब थ्रो इवेंट में। गेम है ये किस गेम से रिलेटेड है ये भी पूछा जा सकता है, ये क्लब थ्रो इवेंट से रिलेटेड है। एंड इन्होंने विन किया है Asian para games gold medal and इनकी जो परफॉर्मेंस रही है वो रही थी 30.01 metre with an effect of 33.54 metre in the club throw event, whereas in the same event Dharambir Asian record of 31.09 metre was improved. ठीक है, तो सेकंड प्लेस पे जो आए हैं क्लब थ्रो इवेंट पे वो है धर्मवीर। ओके, एंड ये फर्स्ट प्लेस पे आए हैं प्रणव सुरमा, इन्होंने ही बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है पूरे KIPG में। ओके, तो अभी तक आपसे अगर पूछा जाए कि Khelo India इनिशिएटिव में कितने गेम्स ऑर्गेनाइज कराए जा चुके हैं, तो यहाँ पे, अ, अब तक 5 Khelo India youth games हो चुके हैं, 3 Khelo India यूनिवर्सिटी गेम्स हो चुके हैं and 3 Khelo India winter games हो चुके हैं। एंड जो फर्स्ट टाइम जो हुआ है तो वो है Khelo India Para Games हैं, वो अभी रिसेंटली कंडक्ट कराया गया था New Delhi में, तो आप ये याद रखिएगा। And the main objective of Khelo India initiative is to promote sports at the grass roots level in the country. Okay, तो इनका मेन जो ऑब्जेक्टिव रहता है Khelo India का कि वो अपने जो sports हैं वो ग्रास रूट लेवल पर अपनी कंट्री में वो प्रमोट कर पाएँ, तो इसका मेन मोटिव यही है। Okay, so just remember all these points. Now next हम यहाँ पे देख लेते हैं Khelo India Para Games जो कि रिसेंटली हुआ है उसके मेडल टैली के बारे में कि अब तक किसने कितने मेडल जीत लिए हैं। टॉप 3 स्टेट्स के बारे में हम बात करेंगे। तो जो फर्स्ट पोजीशन पे है वो है Haryana, इन्होंने गोल्ड जीता था 40 एंड सिल्वर मेडल जो जीते हैं वो 39 है एंड जो ब्रॉन्ज है वो 26, तो ओवरऑल हो जाते हैं 105, अ, medals हो जाते हैं इनके पास Haryana, which is at the first position. And the second position पे जो रहेगा वो है Uttar Pradesh एंड Uttar Pradesh में गोल्ड मेडल जीते हैं 25 एंड जो सिल्वर है वो 23।
एंड जो ब्रॉन्ज है वो है 14। तो टोटल मिला के 62 टोटल मेडल हो जाते हैं Uttar Pradesh के पास। एंड जो थर्ड वन है, जो थर्ड प्लेस पे आता है वो है Tamil Nadu स्टेट एंड इस, इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जो जीते हैं वो है 20, सिल्वर जो है वो है 8 एंड जो ब्रॉन्ज जो विन किए हैं वो है 14। तो टोटल मिला के इनके हो जाते हैं 42 टोटल मेडल्स। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा इन टॉप 3 स्टेट्स को, which are Haryana, UP and Tamil Nadu. Okay, तो ये मेडल टैली थी of Khelo India Para Games की। Okay, so just remember all these points related to Khelo India Para Games which were recently held in New Delhi 2023 में। Okay, so just remember all these points. So this is the end of a topic and I hope you found this video informative, and if you found this video informative, please give it a thumbs up, and for more informative videos please like, share and subscribe to my channel, which is Shivi Study Education. And thanks for watching. Bye bye, take care. I'll see you in the next one.